नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। जैसे कि आपको पता है कि प्रतिदिन शाम को आठ बजे हमारा एक सेशन आता है मैथ का, जिसमें हम कंप्लीट मैथ कराने का आपको वादा किए हुए हैं। और आज जो हमारी मैथ की क्लास है वो क्लास नंबर है चार, और क्लास में हमने जो चैप्टर शुरू किया है वो हमारा है समय तथा दूरी। और ये लगभग कंपटीशन में सबसे टफ चैप्टर माना जाता है, बच्चों को लगता है कि सबसे टफ चैप्टरों की सूची में जो है वो समय तथा दूरी आता है। ठीक है, हम इसको कह सकते हैं आपका टाइम, आपका डिस्टेंस एंड स्पीड भी बोल देते हैं, कई बार इसको स्पीड बोल देते हैं। ये तीनों चीज़ें इसमें आ जाती हैं, जिसमें दो चैप्टर आपके सामने आ जाते हैं, एक तो समय दूरी, समय तथा दूरी, और एक आपका आ जाता है रेल संबंधी, रेल संबंधी। ये दोनों चैप्टर इसी में आ जाते हैं, मर्ज हो जाते हैं, तब हम इसे नाम देते हैं टाइम, डिस्टेंस एंड स्पीड। और ये आपको पूरे एकदम बेसिक से, बेसिक लेवल से शुरू करेंगे, ठीक है। और ये सभी एग्जामों के लिए आपके हेल्पफुल होने वाला, खासकर जितने भी बच्चे R P F, R P F S I और आपके ग्रुप डी, एनटीपीसी और एनटीपीसी में ही आपका एक आता है टेक्नि-, टेक्निकल का आता है क्षेत्र, और एक लेवल सिक्स और लेवल, लेवल फाइव, दोनों लेवल जो होते हैं अच्छे, सी बी टी टू पूछा जाता है, उसमें मैथ के क्वेश्चन अच्छे होते हैं। और उसी दृष्टि से अगर हम देखें तो दिल्ली पुलिस में भी ये चैप्टर आपके लिए बहुत कारगर साबित हो सकता है। चलिए तो शुरू करते हैं। हम लगभग तीन क्लास हम यहाँ से करा चुके थे और आज जो हम क्वेश्चन कराएंगे वो कराएंगे चौथी क्लास का पहला क्वेश्चन। और हमारा जो कल का लास्ट क्वेश्चन था वो था ये, आ, ये था भाई, इससे पहले, हाँ ये था, इससे पहले एक क्वेश्चन और था, मैं इसको दोबारा समझाऊंगा कि एक बच्चे ने मुझे कमेंट्स किया था कि सर ये क्वेश्चन मुझको समझ में नहीं आया, डायरेक्ट कैसे करना। तो देखिए क्वेश्चन पढ़ लेंगे, इसको क्या है एक बार इसे करा देता हूँ, कुछ बच्चों को समझ नहीं आता। एक व्यक्ति को एक निश्चित दूरी तय करने, पैदल जाने तथा घुड़सवारी करके वापस आने में पाँच घंटे पैंतालीस मिनट लगते हैं। दोनों ओर से घुड़सवारी करने पर उसे दो घंटे कम लगते हैं। दोनों ओर से दूरी पैदल तय करने पर उसे कितना समय लगेगा, ये क्वेश्चन पूछा गया था। आ, तो बच्चे को कुछ समझ में नहीं आया होगा शायद, या तो क्योंकि ऐसा था कि आ, क्लास थोड़ी सी फास्ट चल रही थी। देखिए क्या करना है इसमें, आपको लिखना है, पहला था पैदल जाने, तो पी और प्लस के और से लिख देते हैं घुड़सवारी करके कितने घंटे लगे थे, पाँच घंटे, पाँच घंटे पैंतालीस मिनट का समय जो है यहाँ लग रहा था। अब उसने कहा है कि दोनों ओर से, दोनों ओर से घुड़सवारी करके, यानी कि आने जाने में, देखिए ये तो था जाना और ये आना, आपके क्या है आने में भी और जाने में भी क्या है, वो घुड़सवारी का प्रयोग कर रहा है, घुड़सवारी का प्रयोग कर रहा है तो उसे दो घंटे कम लगते हैं, यानी इसमें से भी दो घंटे कम, यानी कि तीन घंटे पैंतालीस मिनट का समय यहाँ लगता है। अब उसने बताना है कि दोनों ओर से, दोनों ओर से क्या है पैदल, यानी कि दो पी का मान चाहिए हमें, दो पी का हम मान चाहिए, यानी कि इधर से भी और इस साइड से भी पी का मान।
तो हमें इसका जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आए तो तोड़ो मत इसको कहीं भी, केवल क्या काम करो, समीकरण नंबर एक को जो है दो से गुणा कर दो बस। इसको पूरे को दो से गुणा करेंगे तो पैंतालीस दूनी नब्बे, यहाँ भी दो से गुणा कर दो, अलग अलग कर देते हैं। यहाँ दो एच हो जाएगा, यहाँ दो पी हो जाएगा। तो दो एच से आपका जो हो जाएगा, अच्छा दोनों तरफ से क्या था, एच था, यहाँ पर था दोनों ओर से एच, तो इस दो एच से क्या हो जाएगा, एच कैंसिल हो जाएगा, क्या बचे, दो पी बचे। अगर पैंतालीस दूनी नब्बे, नब्बे में से आपके पैंतालीस गए तो कितने बचेंगे, पैंतालीस मिनट बचेंगे। और यहाँ पाँच दूनी दस और दस घंटे में से तीन घंटे बचेंगे तो कितना आ जाएगा, सात घंटे। बस इतना ही करना है, हिसाब जितना लगाओगे इतना तो आपका आंसर आ जाएगा। और यही जो है आपका आंसर है सात घंटे पैंतालीस मिनट। समझ गए? इस तरीके से हम कर सकते हैं। जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा आपको केवल ऊपर वाली समीकरण को जो है किसी भी कंडीशन में ऊपर वाली समीकरण को गुणा करनी है कितने से, दो से, और बस घटा दो। ये था वो क्वेश्चन। आप करते हैं हम आज का पहला क्वेश्चन जो है वो क्या है, इकतीसवां क्वेश्चन है, क्योंकि उनतीसवां क्वेश्चन था जिसमें हमने दिख करा था तो थोड़ा सा बच्चों को दिखवाते हैं। एक रेलगाड़ी प्रातः छः बजे चलकर प्रातः दस बजे दिल्ली पहुंच जाती है। एक दूसरी रेलगाड़ी प्रातः आठ बजे दिल्ली से चलकर प्रातः साढ़े ग्यारह बजे मेरठ पहुंच जाती है, ठीक है। और ये भी अच्छा मेरठ से चली होगी ये। एक रेलगाड़ी प्रातः छः बजे चलकर दिल्ली पहुंच जाती है, तो कहाँ से चली होगी, मेरठ से, ठीक। चलो मेरठ से चलती होगी और यहाँ मेरठ पहुँच गई है, तो कितने बजे दोनों रेलगाड़ियाँ एक दूसरे को पार करेंगी? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आपका नौ छब्बीस ए एम, नौ बजे, आठ छत्तीस और आठ छप्पन, ये क्वेश्चन है। करो इस क्वेश्चन को बढ़िया तरीके से। इस क्वेश्चन में कुछ नहीं है, केवल थोड़ा सा सेंस का प्रयोग करना और कुछ नहीं, समझे? थोड़ा सा सेंस का प्रयोग करना है, क्योंकि इस क्वेश्चन में क्या है, और एक बात मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि विपरीत चाल, विपरीत चाल जो होती है वो क्या होती है, प्लस होती है, और समान चाल, ठीक है, वो क्या होती है, माइनस होती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब एक ट्रेन इधर से आती है और एक ट्रेन इधर से आती है तो ये दूरी है, एक ही समय पर दोनों तरफ से दूरी जो होती है वो कम होती रहती है, तो समय एक ही होता है, इस वजह से दोनों तरफ से जो है दूरी कम होती है। अब दोनों तरफ से दबाव होता है दूरी पर, तो वो इस वजह से विपरीत चाल क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है। इसी के अनुसार क्वेश्चन में कुछ है, इसमें आप देखिए क्या है। आधे बच्चे एग्जाम में क्यों छोड़ कर आते हैं इस क्वेश्चन को? पहली बात तो अभी तक सभी क्वेश्चन में क्या दे रखा था, चाल दे रखी होती है, इसमें वो चाल भी नहीं है। दूरी दी होती है, distance, वो ये दूरी भी नहीं है, समझे। फिर आपका समय दिया होता है, तो समय एक अनिश्चित होता है वो कि दो घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे, तो यहाँ पर समय जो दे रखा है वो क्या दे रखा है, निश्चित समय दे रखा है, निश्चित। तो एक ये गड़बड़ है, तो बच्चों को थोड़ी जो है दिक्कत आनी शुरू हो जाती है कि किस तरीके से हम इसको करें। अब समझिए, ये ट्रेन कितने बजे चलती है, छः बजे, छः बजे चलती है।
और कितने बजे पहुंच जाती है? आठ बजे पहुंच जाती है। तो कितने घंटे लगे? दो घंटे लगे इसको। दूसरी ट्रेन कितने बजे चलती है? आठ बजे चलती है, आठ बजे चलती है और कितने बजे पहुंच जाती है? ग्यारह तीस पर पहुंच जाती है। तो कितने घंटे लगे? आठ, यानी कि तीन घंटे, यानी तीन पॉइंट पाँच घंटे, क्योंकि तीस मिनट को हम पॉइंट पाँच लिख देते हैं। ऐसी दूरी मानो, ऐसी दूरी मानो, ऐसी दूरी मानो जिससे कि आपका क्या आ जाएगा, ये दोनों ही संख्याएं काट दें, यानी कि
सिक्स आएगा। दस बजे दस बजे आओ छः से दस।
<clears throat> यहाँ पर आ जाएगा चार, छः से दस बजे तक का था पहले टाइम, तो यहाँ लिख देंगे दस बजे और ये आपका आ जाएगा चार घंटे। तो ऐसी दूरी मानो कि जो चार सौ और साढ़े तीन सौ पूरी पूरी कट जाए, और वो होती है अट्ठाईस, वो होती है आपकी अट्ठाईस दूरी, चार सौ सात बार कट जाएगी और सात से आठ बार कट जाएगी, यानी तीन पॉइंट पाँच से आठ बार। तो इसकी जो चाल आई वो कितनी आई? सात किलोमीटर प्रति घंटा, क्योंकि जब घंटे से समय से हम दूरी को भाग करेंगे तो चाल आ जाएगी। इससे अगर हम भाग करेंगे तो आपकी आ जाएगी सात अट्ठे, सॉरी सात चौक अट्ठाईस, तो कितनी आ जाएगी? आठ किलोमीटर प्रति घंटा। साढ़े तीन अट्ठे जो होंगे वो कितने होंगे? अट्ठाईस, क्योंकि दो करेंगे दुगना तो सात हो जाएगा और सात चौक अट्ठाईस यहाँ से। अब क्या है कि इस कंडीशन को हम किस तरीके से समझें, इस तरीके से समझें। यहाँ ध्यान देंगे, ये वो दूरी है यहाँ से यहाँ तक की। अब ये ट्रेन जो चली होगी इस साइड से मान के चलिए, और ये चली होगी इस साइड से, मगर इस वाली ट्रेन ने चलना शुरू करा है वो आठ बजे चलना शुरू करा है, जबकि इतना चलना शुरू करा है वो कितने समय तक शुरू करा है? छः बजे। तो समय बराबर करना बनता है, क्या बनना करना पड़ता है? समय। तो इसे भी आठ बजे तक चला दो। कब तक? आठ बजे तक। और जब आठ बजे तक हम चलाएंगे तो दो घंटे का समय हो जाएगा, यानी कि ये अकेली दो घंटे चलेगी एक साइड से। तो दो घंटे का मतलब कितनी? चौदह किलोमीटर। तो अगर मैं इसमें सब चौदह घटा दूं तो शेष कितनी बची? चौदह किलोमीटर। अब ये भी आठ बज गए, यहाँ भी आठ बज गए। अब आगे की जो चौदह किलोमीटर है उसको दोनों ट्रेनें एक साथ जो है तय करेंगे। और दोनों की चाल कितनी है? सात और आठ पंद्रह। और गुणा कितने करेंगे घंटे को मिनट बनाने के लिए? पंद्रह चौका साठ और चौदह चौका छप्पन। तो छप्पन मिनट और लगेंगे कितने बजने के बाद? आठ बजने के बाद, क्योंकि यहाँ भी आठ बजा दिए, यहाँ भी आठ बजा दिए। जब आठ बजे तक ये ट्रेन चलकर आई थी तो हमारे पास केवल दूरी जो रह गई थी वो शेष कितनी रह गई थी? चौदह रह गई थी, क्योंकि अकेले ने छः से आठ तक अपना अकेला काम मतलब काम कर लिया था। तो आठ बजे दोनों चलनी शुरू हुई और आठ बजे के बाद में दोनों को कितने मिनट लगे? छप्पन। तो टोटल टाइम कितना हो गया? आठ बजकर छप्पन मिनट पर। ये क्वेश्चन था। इसे एक और फॉर्मेट में बना सकते हैं, फिलहाल मैं पहले इसी को नोट कर लेंगे, ठीक है। एक फॉर्मेट में और बना देंगे, पहले इसे कर लो नोट।
देखिए इसका दूसरा फॉर्म क्या होता है। दूसरा फॉर्म ये होता है कि हमें इस तरीके से भी लिख लेना चाहिए। ये हो गई हमारी दूरी, पहली ट्रेन है यहाँ से कितने बजे चली है, छः से आठ, छः से दस, इतने बजे। कितने घंटे लगे, चार घंटे। यहाँ से ट्रेन चली है वो आठ से ग्यारह तीस, यानी कि तीन पॉइंट पाँच घंटे यहाँ लगे। दूरी जो आ चुकी है यहाँ से यहाँ तक की वो कितनी आ चुकी है, अट्ठाईस, अट्ठाईस किलोमीटर कम से कम मान ली है, ज़्यादा से ज़्यादा छप्पन मान सकते हो, एक सौ बारह मान सकते हो, कुछ भी। अगर चार से अट्ठाईस को भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा, सात किलोमीटर प्रति घंटा। अगर साढ़े तीन से अगर अट्ठाईस को भाग करेंगे तो इसकी चाल कितनी आ जाएगी, इसकी आ जाएगी आठ किलोमीटर प्रति घंटा। मगर ये आठ बजे चलना शुरू होती है, ये छः बजे चलना शुरू होती है, तो इसको भी कम से कम यहाँ तक आठ बजा दो, क्योंकि यहाँ दो घंटे चलेगी तो आठ बज जाएंगे। तो ये ट्रेन यहाँ तक चलने में कितना समय लगी होगी, यहाँ तक चलने में कितना समय लिया होगा इसने, दो घंटे का, और दो घंटे का मतलब चौदह किलोमीटर। अब यहाँ भी आठ, यहाँ भी आठ, अब आगे की दूरी जो है वो आगे तय करेगी। अब यहाँ कितनी दूरी रह चुकी है, चौदह किलोमीटर रह चुकी है। इस चौदह को जो करेंगे वो दोनों तय करेंगे, तो चौदह में कितनी, सात की स्पीड यहाँ पर है और आठ की स्पीड यहाँ है, तो विपरीत चाल जुड़ जाती है और कितना आ गए पंद्रह, और इंटू कर देंगे सिक्सटी, पंद्रह चौका साठ, चौदह चौका छप्पन। तो यहाँ कितना टाइम लगा, यहाँ लगे छप्पन मिनट इसे तय करने में। और आठ बजकर छप्पन जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, आठ बजकर छप्पन मिनट में आपका हो जाएगा, यानी कि आठ छप्पन ए एम। और यही आपका जो है आंसर है। इस तरीके से भी कर सकते हैं। अक्सर बच्चे इसे छोड़ कर आते हैं कि ना तो दूरी दी है ना ही चाल दी है, तो सब कुछ जो है इसमें बनाना पड़ेगा क्वेश्चन में, और कुछ नहीं। ठीक है, देखो देखते हैं ऐसा कोई क्वेश्चन और सामने आके आता है तो देख लेते हैं इसका अगला क्वेश्चन क्या है। चलिए ये तो बहुत हल्का क्वेश्चन है, शायद मुझे ऐसा लगता है अगर ये क्वेश्चन आपने नहीं किया तो फिर तो आपका आगे का पड़ाव जो है बहुत भारी पड़ेगा, परंतु अगर ये कर दिया तो शायद कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आप शायद कॉम्पिटिशन में थोड़ा बहुत टाइम ले सकते हो। दो रेलवे स्टेशन ए तथा बी के बीच की दूरी 500 किलोमीटर है। एक रेलगाड़ी ए से वी की ओर 20 किलोमीटर प्रति घंटा चाल से जाती है तथा दूसरी रेलगाड़ी बी से ए की और 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाती है, तो ए से कितनी दूरी पर वह एक दूसरे को पार करेंगी। बहुत हल्का क्वेश्चन, मतलब ये क्वेश्चन अब आता नहीं है अब परीक्षा में, इस क्वेश्चन की कोई वैल्यू नहीं रही है आज के टाइम में। मुझे तो लगता नहीं कि इस क्वेश्चन की कोई वैल्यू है। जैसा अब ज़माना चल रहा है, अपडेट हुए हैं सब वर्जन, ठीक है, एआई का ज़माना हो चुका है, जीबी चैट का हो गया, बच्चे भी बहुत ज़्यादा तेज़ हो चुके हैं, क्योंकि अब हर घर जो है बड़े से बड़ा टीचर पहुंच चुका है हर घर पर। पहले बच्चे जाते थे मगर आज टीचर जाता है हर घर में। और ये क्वेश्चन बहुत प्यारा क्वेश्चन है, परंतु अब आता नहीं फिलहाल में। दो साल से तो मैंने भी नहीं देखा कि ये क्वेश्चन किसी एग्जाम में आया हो। अगर ये भी क्वेश्चन करने में तुम सक्षम नहीं हो तो फिर आगे का पड़ाव बहुत भारी है, और जो कर सकते हैं उनके लिए थोड़ा सा ईजी हो सकता है। देखिए वो ये दूरी है, ये दूरी वो कितनी है? वो 500 किलोमीटर दूरी है। कितनी दूरी है? 500 किलोमीटर। यहाँ से यहाँ तक की वो दूरी है। ठीक है, यहाँ से एक ट्रेन चलती है जिसका नाम जो है ये ए बिंदु है और ये बी बिंदु है। एक ट्रेन चलती है ए से कितने की चाल से है? वो 20 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से है। फिर यहाँ से एक ट्रेन चलती है और वो कितनी चलती है? 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल, 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से। सापेक्ष चाल मैंने बताई कि सापेक्ष चाल क्या होती है? जुड़ती है। सापेक्ष चाल जो होती है जुड़ती है, तो यहाँ पर जुड़ के कितनी आ गई? पचास, पचास किलोमीटर प्रति घंटा। किलोमीटर से किलोमीटर कैंसिल, पचास से पचास कैंसिल, बचा क्या है? दस एच। तो अब उनने पूछिए ए से, तो ए से कितनी होगी? बीस गुणा दस, तो कितनी आ गई? दो सौ किलोमीटर तो ए से। ठीक है, और अगर बी से पूछता तो कितनी आती? तीन सौ किलोमीटर आपकी बी से। तो उनने पूछा किधर से था? वो पूछा था ए से कितनी दूरी पर भाई एक दूसरे को पार करेंगे, तो आपका आंसर हो जाएगा दो सौ, और यही आपका जो है ऑप्शन नंबर बी है। सही, इस तरीके से क्वेश्चन को बना सकते हैं, बस इससे हल्का और कोई तरीका है नहीं। ठीक है, क्वेश्चन को बस ये थोड़ा सा टारगेट करके देखे करो कि क्वेश्चन जैसे थ्योरी होती है उसके बाद देखे करो थ्योरी में तो क्या चीज़ दे रखी है, क्योंकि वही एक थ्योरी है जो अगर क्वेश्चन जो होगा ना, मतलब मेरा कहना ये है कि आप जो है आ, कहने का मतलब क्वेश्चन को देखकर जो है उसके हल को मत सोचा करो बिल्कुल भी कि हल क्या है, पहले उसकी थ्योरी को सोचा करो कि थ्योरम क्या है उसका, थ्योरम क्या कह रहा है उसका, क्योंकि उसी सवाल का जो तोड़ होता है ना उसकी उसी थ्योरी में दिया होता है। बस आप थ्योरी के गुलाम हो जाइए, ठीक है, मैं तुम्हारा गुलाम हो जाएगा कभी भी। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। ये क्वेश्चन बेहतरीन क्वेश्चन है, यानी कि ऐसा मान के चलिए बेहतरीन क्वेश्चनों की श्रेणी में आता है। ठीक है, थोड़ा सा समझदार क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा। ठीक है, ऐसा मान के चलिए कि आपका कहाँ आ सकता है, ये आ सकता है N T P C pre में आ सकता है, यानी कि C B T, C B T one में आ सकता है, या फिर S S C G D में आ सकता है, S S C G D में आ सकता है ये क्वेश्चन, या फिर हम कह सकते हैं इसको दिल्ली पुलिस में भी आ सकता है। इस लेवल के क्वेश्चन दिल्ली पुलिस में आ जाते हैं। मगर कोई अगर कहता हो कि सी बी टी टू में आ जाएगा, सी बी टी टू में आ जाएगा तो बिल्कुल गलत कहता। ऐसे क्वेश्चन सी बी टी टू में नहीं आते हैं। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन सी बी टी टू में नहीं आते हैं। क्यों नहीं आते हैं, इसका एक रीज़न है, समझिए क्या है। सवाल सेम है, बस थोड़ी सी चीज़ चेंज की है। ये एक ए बिंदु है और ये आपका जो है वो बी बिंदु है। ठीक, अब यहाँ पर कहा गया था, यहाँ पर कहा गया था कि दूरी कितनी है, दो सौ बीस, दो सौ बीस किलोमीटर दूरी है। ए से कोई ट्रेन, अब ए से कोई ट्रेन चली है तो वो कितनी चली होगी, ए से ये ट्रेन चली है और कितनी स्पीड लेकर चली है, अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा चलती है, तथा इसके आधे घंटे बाद, तो इसका मतलब आधा घंटा यहाँ हो गया, आधा घंटा, यहाँ हो गया आधा घंटा। अस्सी की चाल है, आधा घंटा हो चुका है, दूरी कितनी चल रही होगी आधा घंटे में? चालीस किलोमीटर चल रही होगी। ठीक, शेष दूरी कितनी रह गई यहाँ से यहाँ तक की? एक सौ अस्सी। बस इसने फिर आगे को चलना शुरू कर दिया। और जब अब ये चलती है आधा घंटा चलने के बाद, तो इधर से भी दूसरी ट्रेन जो है वो सौ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जो है आना शुरू हो जाती है। देखो बी से ए की ओर जो है वो सौ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से आना शुरू कर जाती है। अब ए से उस बिंदु की दूरी कितनी होगी जहाँ दोनों ट्रेनें मिली होंगी? तो पहले तो देखो कि यहाँ तक इसे कितना समय लगा होगा, तो ये तो अभी भी अस्सी की स्पीड से चल रही होगी, ये तो अभी भी अस्सी की स्पीड से चल रही होगी आगे, अस्सी किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से। तो सापेक्ष चाल क्या होती है, जुड़ती है, तो नीचे कितनी आ जाएगी एक सौ अस्सी। अगर एक सौ अस्सी से एक सौ अस्सी कैंसिल करूँगा तो कितना आगा निकल कर, एक घंटे में आपस में दोनों ट्रेनें मिल जाएंगी। तो अब एक घंटे में तो अस्सी यही हो गई, तो यहाँ आधा घंटा ये हो चुका है, एक घंटा यहाँ आ चुका है, आधा घंटा ये और एक घंटा ये, तो यहाँ तक की जो दूरी थी वो यहाँ मिली आकर, तो यहाँ तक एक को कितना समय लगा ट्रेन को, डेढ़ घंटा, और चाल कितनी है अस्सी की, तो अस्सी गुणा अगर मैं डेढ़ घंटे यानी तीन बटे दो से कर दूँ तो चालीस और चार तिया कितना आ चुका है, चार तिया बारह, यानी कि एक सौ बीस किलोमीटर पर जाके जो है ये आपस में ऐसे मिली होंगी, और यही वो जो है एक सौ बीस है, यही एक सौ बीस आंसर है। या फिर ऐसा हिसाब लगा लो, चालीस यहाँ पहले से ही था और एक घंटे में अस्सी ये चल गई होगी, तो अस्सी ये और चालीस ये, तो कितनी आ गई एक सौ बीस किलोमीटर। आप इस तरीके से भी हिसाब लगा सकते हो। एक बार चित्र देखो, एक बार चित्र देखो और उसके बाद जो है सवाल मैपिंग वाला जो है याद भी रहेगा। ये क्वेश्चन जो है मैपिंग वाला बिल्कुल याद भी रहेगा, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है जब हम मैप देखते हैं ना और क्वेश्चन को मैप से करते हैं तो वो याद रहता है, और अगर हम केवल थ्योरी थ्योरी देखकर ऐसी अटरम सटरम कर दिया तो फिर वो याद नहीं रहता। ये पूरा चित्र जो है सोल्व आपको याद रहेगा। जब भी ये क्वेश्चन आएगा कि दो बिंदु हैं ए और बी, तो आपको जरूर आएगा कि हाँ सर ने इस तरीके से कराया था दोनों तरफ से विपरीत चाल के साथ। अक्सर जब तक पिक्चराइज नहीं होगा जब तक काम नहीं चलेगा। चलिए देखते हैं ये क्वेश्चन क्या, चलिए फिर भी कराना तो है, फ्रेशर बच्चों के लिए बढ़िया क्वेश्चन है, जबकि जो नए मतलब पुराने कैंडिडेट हो चुके हैं उनके लिए क्वेश्चन कोई वैल्यू नहीं देता, कोई भी वैल्यू नहीं है इस क्वेश्चन की। मुझे तो लगता नहीं कि ये कोई भी इसे स्टार दिया जाए। अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटे की औसत चाल से चलकर एक रेलगाड़ी किसी निश्चित दूरी को पचास मिनट में तय करती है। इस दूरी को चालीस मिनट में तय करने हेतु रेलगाड़ी की चाल क्या होगी? बताइए, कितना हल्का क्वेश्चन है। पहला विकल्प है आपका पचास किलोमीटर प्रति घंटा, पचपन किलोमीटर प्रति घंटा, साठ किलोमीटर प्रति घंटा, सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। देखना है आपको कि कौन सा क्या कितना आंसर इसका आने वाला है। बेहतरीन क्वेश्चन है बहुत। अब यहाँ पर जो है ना टाइम बचेगा आपका, यहाँ बचेगा आपका टाइम, क्योंकि कुछ बच्चे इसे करेंगे बेस सजा कर, और कुछ जो बच्चे हैं ना समझदार वो एक लाइन में इसका आंसर लेकर आएंगे। अब तुम सोच रहे हो सर एक लाइन में कैसे, क्योंकि सोच तो तुम भी वही रहे हो जो थ्योरी कह रही है, थ्योरी जो कह रही है वही सोच रहे हो, मगर एक लाइन में कैसे? देखो क्वेश्चन के साथ साथ समझदार वो व्यक्ति जो उसके भाव को समझ ले, क्योंकि भैंस रंभियाती है, गाय रंभियाती है, हमें ऐसा लगता है रंभियाती है, मगर डॉक्टर जो है ना उसका मर्ज पकड़ लेता है। होता तो वो भी इंसान ही है, परंतु वो उसके भाव को पहचानता है। बच्चा जब नहीं बोलता बचपन में, नहीं बोलता वो नहीं बताता, मगर माँ उसके भाव को पहचान जाती है कि ये दूध के लिए रो रहा है, या इसके पेट में दर्द हो रहा है तब रो रहा है, या फिर प्यास के लिए रो रहा है, या गर्मी लग रही है इसे तो रो रहा है। मतलब वो अलग अलग रोने की उनकी प्रवृत्ति होती है, मगर वो कौन जानती है? केवल माँ। समझ गए नहीं? डॉक्टर या माँ केवल। हम सबको ऐसा लगता है जो सुनते हैं कि बस रो रो ही रहा है बच्चा, समझ गए? तो ऐसे ही क्वेश्चन में क्वेश्चन के भाव को समझिए। इनने कहा औसत चाल जा रही है, दूरी है, तो दूरी तो इसका मतलब निश्चित है, तो distance क्या क्या होता है? distance बराबर है, distance बराबर है, और distance बराबर आपने पढ़ा होगा स्पीड इंटू टाइम, ये तो सूत्र होता है। यहाँ भी स्पीड इंटू टाइम, इतनी देर में सवाल हो जाता है। इस स्पीड के जगह पर कितना है? पहले है अड़तालीस, टाइम कितना लग रहा है? पचास बटे साठ घंटे बनाने के लिए, वरना रूल बेकार हो जाएगा कुछ मैथ का, क्योंकि किलोमीटर के साथ घंटे ही आता है। ना लिखूंगा साठ तब भी चल जाएगा। यहाँ मुझे स्पीड निकालनी है और टाइम कितना दे रखा है? चालीस मिनट, चालीस बटे साठ। रोल तो कुछ है नहीं, साठ से साठ कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, चार से कितनी बार कटा? बारह बार, और बारह पंजे कितना आ चुका है? साठ किलोमीटर प्रति घंटा, और ये आपकी आ चुकी है स्पीड। ठीक है, कुछ बच्चे सोचेंगे कि पहला दूरी निकालेंगे फिर दूरी को भाग करेंगे, नहीं करना है। ठीक है, बस ये सोचिए अगर आप वो दूरी पूछता तो कहीं भी साठ रख दो, इन्हीं के गुणा कर दो तो दूरी आ जाएगी, यहाँ गुणा करोगे तब भी दूरी आ जाएगी। दूरी कितनी है अगर हम यहाँ बात करते हैं तो यहाँ से निकल सकती थी अड़तालीस, और कितना था आपका पचास बटे साठ, जीरो जीरो छः से कितनी बार आपका छः सत्ते छः अट्ठे अड़तालीस, आठ पंजे चालीस, चालीस किलोमीटर वो दूरी थी। तो मगर ये करने की ज़रूरत नहीं है आपको, दूरी निकालने की ज़रूरत नहीं है। एक लाइन का क्वेश्चन था, अगर आपको ये पता था, अगर आपको ये पता था कि ऐसा कुछ होता है जो मैंने आपको बताया है कि ऐसा कुछ होता है, तो आप क्या करते एग्जाम में? एग्जाम में केवल तुम्हें ये करना होता कि अड़तालीस गुणा पचास बटे साठ और आपका स्पीड निकालनी है, स्पीड निकालनी है और कितने मिनट में? चालीस बटे साठ। आप ये काम करते हैं, साठ से साठ कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, चार से कट करते बारह बार, और देखते बारह पंजे साठ क्या है और आपका आंसर। मुश्किल से आठ सेकंड या दस सेकंड का खर्च था, चालीस में से बत्तीस सेकंड आपके बच जाते हैं। समझ गए? इसे कहते हैं समझदारी, इसे कहते हैं मैथ का भाव समझकर या क्वेश्चन का भाव समझकर उसे करना। ठीक है, पैंतीसवां क्वेश्चन ठीक ठाक है।
आ सकता है एग्जाम में। क्वेश्चन है, एक चोर एक कार चोरी करके दोपहर डेढ़ बजे, दोपहर डेढ़ बजे कितना, साठ किलोमीटर प्रति घंटे की दर से कार चलाकर भागा। दो बजे चोरी का पता चलने पर दूसरी कार से पिछहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से कार मालिक द्वारा उसका पीछा किया गया। वह चोर को कितने बजे पकड़ सकेगा? साढ़े तीन बजे, चार बजे, साढ़े चार बजे, इनमें से कोई नहीं। कॉमन सेंस वाला है, तुम्हें गांव में चौपाल पर बैठ के चार बुजुर्ग बैठ पूछ सकते हैं, चौपाल पर बैठ के चार बुजुर्ग आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, यह ऐसा क्वेश्चन है, समझ गए नहीं? बिल्कुल। अब जब एक, एक और बात होती है, एक बात और होती है इसमें, क्या होती है समझ लीजिए। एक बात ये भी होती है कि इसमें जब मैंने आपको बताया था कि समान चाल, समान चाल क्या होती है आपकी, माइनस होती है। समान चाल क्या होती है आपकी, माइनस होती है। अब माइनस का मतलब जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ से जा रहा था 35 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से, कोई कैंडिडेट आ रहा था मेरे पीछे से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से, तो इसने मुझे कितनी स्पीड से मेरा पीछा जो करके और मुझे पीछे छोड़ दिया, तो कितने की स्पीड से, 25 किलोमीटर प्रति घंटे की इस, इस वजह से जो है घटती है विपरीत चाल, क्योंकि दूरी पर प्रभाव जो पड़ा वो इससे पड़ा, ना कि 35। अगर वो भी 35 चलता तो कोई प्रभाव पड़ता ही नहीं, तो पड़ा किसका प्रभाव, जो एक्स्ट्रा थी, समझ गए नहीं। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा कितनी है, यहाँ पर एक्स्ट्रा कितनी है 60, और इसमें कितने की एक्स्ट्रा 15, वह इतना समझिए कितनी है 15 किलोमीटर प्रति घंटा। हमें क्या पूछा है ये समझिए, हमें पूछा है समय कितने बजे, तो समय, तो समय के लिए हमें क्या निकालना नीचे टाइम, उस टाइम को ऐसे लिख दो, ठीक। अब उसने एक और बात कही थी, डेढ़ बजे चोरी करके 60 की स्पीड से भागा, दो बजे चोरी का पता चला, तो जब तक मालिक को पता चला था जब तक वो 30 किलोमीटर जो है जा चुका था, क्योंकि 60 का एक बटा दो घंटे वो चल चुका था इसने, यानी ऐसा मान के चलो गाड़ी यहाँ से कांट से चुरा कर मुरादाबाद पहुँच गया था। अब पीछे से जब मुरादाबाद पहुँच चुका है तो अब पीछा करने के लिए मालिक को तो ज़्यादा स्पीड से चलना पड़ेगा। अब हर घंटे में 15 किलोमीटर ज़्यादा चल रहा है और दूरी कितनी है 30 किलोमीटर, तो 30 किलोमीटर को कितने घंटे में दबा देगा, यहाँ से 2 घंटे में। तो टाइम कितना है 2 घंटे। 2 बजे चोरी का पता चला था, 2 बजे पीछा करा था उन्होंने, 2 में अगर 2 जोड़ दूंगा तो कितना आ जाएगा, 4 बजे जो है हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, बस ये सोचना होता है एग्जाम में, परंतु चलिए हम इसे फिर वो जो तुम्हें उतारना होता है तरीका ये देखिए, ये जो है चोर है, ठीक है, कितने की स्पीड से चला है, 60 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से दौड़ा है, और कितने बजे, एक बजकर तीस, चलता गया चलता गया चलता गया, दो बज गए, दो बज गए, यहाँ पहुँच गया। यहाँ दो जब बजे हैं तो मकान मालिक जो है, ठीक है, सो का उठा है, मकान मालिक सो के उठा है कि भाई क्या हुआ, न चोरी हो गई। अब क्या हुआ, ये पिछहत्तर की स्पीड से पीछा करके भागा, तो इन दोनों के बीच कितना हो गया, आधा घंटे का गैप, यानी कितना गैप, तीस किलोमीटर का गैप, समझ गए नहीं, आधा घंटा है तो डेढ़, आधा घंटे में साठ की स्पीड से तो एक बटा दो, तो तीस किलोमीटर का जो है अंतर आ चुका है। तो दूरी कितनी है, तीस, दोनों में स्पीड में कितने का अंतर है, पंद्रह, बस कर दीजिए यहाँ पर कितना आ चुका, दो घंटे, और इस दो में जोड़ दो दो, तो कितना आया, चार बजे। तो बस यही काम करना था और यही हमारा जो है आंसर है। ठीक है, थ्योरी से कभी नहीं डरना है कि वो क्वेश्चन की थ्योरी यहाँ ज़्यादा है या एग्जाम में ज़्यादा है, बस कॉन्फिडेंस अच्छा होना चाहिए आपके अंदर का कॉन्फिडेंस। ठीक है, क्योंकि अगर बात करें थ्योरी की तो थ्योरी में तो ऐसा मान के चलिए कि सभी क्वेश्चनों की लगभग थ्योरी जो है वो ज़्यादा ही सी आती है, लगभग ज़्यादा सी आती है। ठीक है, थ्योरी लगभग ज़्यादा ही आती है। चलिए इससे आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, यानी कि आज के सेशन का क्वेश्चन है छठा, छठा क्वेश्चन है आज के सेशन का। ये क्वेश्चन बढ़िया है। एक सिपाही किसी चोर का पीछा करते हुए चोर से 114 मीटर पीछे है। ठीक है, सिपाही 21 मीटर प्रति मिनट की दर से भागता है और जबकि चोर 15 मीटर प्रति मीटर की दर से मिनट की दर से भागता है, तो कितनी देर में सिपाही चोर को पकड़ लेगा? ये क्वेश्चन अच्छा है। यहाँ पर 16 मिनट, 17 मिनट, 18 मिनट, 19 मिनट, ये कुछ क्वेश्चन का पहलू है। अब क्या दे रखा है इन्होंने पहले से, क्या दे रखा है, एक चोर है, ये सिपाही है, ये सिपाही है यहाँ से, और यहाँ जो है वो चोर है। ठीक है भैया, चोर है और ये सिपाही है। इनके बीच का जो गैप है, इनके गैप बीच का जो गैप है वो कितना है, यह है 114 किलोमीटर, 114 मीटर का। ठीक है, अब ये यहाँ से आगे भाग रहा है और कितनी स्पीड से भाग रहा है चोर, चोर भाग रहा है 15 मीटर प्रति मिनट। ठीक है, सिपाही इससे पकड़ने के लिए कितने स्पीड से भाग रहा है, 21 मीटर प्रति मिनट की दर से। दोनों का गैप कितना, 114। दोनों की दूरी में कितने का अंतर है, स्पीड में, स्पीड में कितने का अंतर है, 6 का। ठीक है, अब कितना, 19 छक्का कितना होता, 114। तो कितने मिनट पकड़ लेगा, 19 मिनट पकड़ लेगा, बस पकड़ लिया। और 19 मिनट का मतलब क्या है आपका, डी ऑप्शन।
तो ये क्वेश्चन दिखने में अटपटे लगते होंगे, परंतु ये अटपटे हैं नहीं, बिल्कुल भी। क्वेश्चन अटपटे बिल्कुल नहीं है, लगते हैं केवल अटपटे, मगर है नहीं अटपटे। ठीक है, कुछ बच्चे थ्योरी जैसे यहाँ पर ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन दिख जाता कहेंगे नहीं होगा। ऐसे ही वहाँ पर एग्जाम में भी क्या होता है, एक तो डबल भाषा में लिखा हुआ होता है, इंग्लिश और हिंदी में लिखा होता है, उसकी थ्योरी देखते हैं आधा पेज भर गया तो बच्चा पहले ही मोराल डाउन डाउन हो गया देखते ही उसकी थ्योरी को, अरे भाई ये कहाँ से क्वेश्चन आ गया, नो गुरुजी ये तो बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन थे। अरे आए तो किसी न किसी किताब से ही होंगे, तो इसलिए किताब इतनी पढ़ लो, अपनी परिपक्व परिपक्व कर लो अपने आप को, यानी कि मैच्योर कर लो अपने आप को बहुत अच्छे से। बताइए ये क्वेश्चन कितना प्यारा क्वेश्चन है। मैं मानता हूँ ये पूरे मैथ का सबसे हल्का क्वेश्चन है, पूरे मैथ का सबसे हल्का क्वेश्चन। एक व्यक्ति ने अपनी कुल यात्रा का तीन बटा पाँच भाग आ, भाग रेल द्वारा, सात बटे बीस भाग बस द्वारा और शेष छः पॉइंट पाँच किलोमीटर दूरी, छः किलोमीटर पाँच किलोमीटर दूरी पैदल तय की किया, तो उसकी कुल यात्रा की दूरी कितनी थी? तो यहाँ पर है पैंसठ, सौ, एक सौ बीस, एक सौ तीस। ये क्वेश्चन है, बहुत हल्का क्वेश्चन है, बहुत ही हल्का, करो इसको। ये सबसे हल्का क्वेश्चन है, बिल्कुल सबसे हल्का, मैथ का सबसे हल्का क्वेश्चन है। मुझे ऐसा लगता है कि इससे हल्का कोई क्वेश्चन है ही नहीं, बना ही नहीं अभी तक। देखो पहले कितना भाग है, तीन बटे पाँच, दूसरा कितना भाग है, सात बटे बीस। तो पाँच और बीस का एलसीएम कितना है, बीस। तो हमने मानी कि हमारे तरफ से डिस्टेंस जो है वो बीस किलोमीटर है, हमने ही माना। तो अगर पाँच से भाग करेंगे तो कितना आएगा, पाँच से अगर भाग करेंगे तो कितना आएगा, चार, चार तिया बारह किलोमीटर, ये तो आगे बारह है। बीस से भाग करेंगे तो कितना आएगा, सात किलोमीटर। भाई ऐसा इस तरीके से कर लेना, बीस का तीन बटे पाँच, ये उन बच्चों के लिए जो प्रमोट हुए थे कोविड नाइन्टीन में, ऐसा आएगा बारह। और बीस का अगर हम सात बटे बीस निकालेंगे तो बीस से बीस कैंसिल, ये आएगा सात। ठीक है, अब अगर बारह और सात की बात करें तो उन्नीस तो हो गया, शेष कितना बचा, शेष बचा एक, इस एक का मान कितना, छः पॉइंट पाँच। जब हमारे एक है उसका छः पॉइंट पाँच है तो हमारे बीस का छः पॉइंट पाँच गुना होगा, तो कितना गुणा करेंगे, छः पॉइंट पाँच से, तो पैंसठ दूनी एक सौ तीस, तो आंसर कितना आया, एक सौ तीस किलोमीटर दूरी आ चुकी है बस। क्योंकि हमारा एक आ रहा था जो हमने दूरी मानी थी और उसका हमारे एक बराबर, मेरा शेष एक बच रहा है, उसका छः पॉइंट पाँच बच रहा है, तो इसका मतलब कितने गुना, छः पॉइंट पाँच गुना है। तो हमारी थी बीस किलोमीटर दूरी और उसकी है एक सौ तीस किलोमीटर दूरी, और यही ऑप्शन नंबर क्या है आपका, डी है। बस ऐसे ही क्वेश्चन बनाया जाओ, ऐसे क्वेश्चन बनाया जाओ। ये चैप्टर थोड़ा सा बड़ा जाएगा क्योंकि इसमें सारे ही क्वेश्चन कराने हैं और सभी क्वेश्चन अच्छे भी हैं। क्वेश्चन बढ़ा जाएगा, क्वेश्चन सारे अच्छे हैं इसके, बढ़िया क्वेश्चन है टोटल, समझे। आपके मैथ का जो है ना डर ख़त्म करना है, आपके मैथ का डर ख़त्म करना है कि क्या होता है।
अब ये वाला क्वेश्चन जो है ना, इसे देख के ना कुछ बच्चे उनको ना हालत ख़राब हो जाएगी, गंभीर हो जाएगी, सोचेंगे इतना बड़ा तो लिखा हुआ है। ठीक है, क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन में लिखा हुआ है दिल्ली तथा मेरठ के बीच की दूरी 60 किलोमीटर है। दो लड़के ए तथा बी साइकिल द्वारा एक नियत समय पर, कोई निश्चित समय था, पर दिल्ली से मेरठ के लिए प्रस्थान करते हैं। ठीक, ए की चाल बी की चाल से 5 किलोमीटर धीमी है, बी की चाल से धीमी है। तो अब मेरठ पहुंचकर तुरंत वापस चल देता है। कौन? बी। बी मेरठ पहुंचकर तुरंत वापस, तो बी की चाल ज़्यादा होगी, वापस चल देता है। वापसी में वह मेरठ से 12 किलोमीटर की दूरी पर वह ए से मिलता है, तो ए की चाल कितनी है, ए की चाल कितनी है? अब बताइए, आपको समझा के कराएँ या रेशियो बना के कराएँ, समझा के कराएँ या रेशियो बना के कराएँ? ठीक है, अब देखिए क्या है, दूरी कितनी है, ये यहाँ है, एक तरफ है दिल्ली लिखा हुआ, चलो लिख देते हैं दिल्ली, और एक तरफ है मेरठ, और इसके बीच की दूरी जो है वो 60 है। बड़ी ईमानदारी से दूरी दिखाई है 60 किलोमीटर। ठीक है, ये है। अब बी यहाँ से चला, बी यहाँ से चला और तुरंत जो है यहाँ तक, बी यहाँ तक आया और यहाँ से चला था, ठीक है, और ए जो है यहाँ से चला, ए यहाँ से चला, तो बेचारा ए धीमा धीमा, और ये जाके यहाँ मिले, तो कितनी दूरी में मिले, इधर से 12 किलोमीटर की दूरी पर। तो बी ने कितनी चली, 60 तो अपनी चली और 12 उसकी चली, तो बी की दूरी कितनी हो चुकी है, बी की दूरी हो चुकी है 72 किलोमीटर। ए की दूरी कितनी हो चुकी है, ए की, ए की हो गई 48, क्योंकि ये तो 48 चला है, 48 किलोमीटर। अब यहाँ हम क्या कर सकते हैं, 24 तिया 48, 24 धुनी, सॉरी चौबीस से बहत्तर, चौबीस तिया अड़तालीस, दोनों में अंतर कितने का, एक का। चाल का और दूरी का रेशियो एक होता है, बिल्कुल चाल का और दूरी का रेशियो जो होता है एक होता है, जो चाल का होता है वही दूरी का होता है, जबकि समय का उल्टा होता है। तो इस एक का मान जो है वो कितना है, 5 किलोमीटर। उन्हें यही तो बोला है कितनी धीमी है, 5 किलोमीटर धीमी है। तो इस एक का मान जो है 5 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो इसकी चाल जो आ चुकी है वो कितनी आ चुकी है, 10 किलोमीटर प्रति घंटा, और इसकी चाल जो आ चुकी है वो कितनी आ चुकी है, 15 किलोमीटर प्रति घंटा। बस हो गया सवाल। तो पूछी किसकी थी, वो एक ही पूछी थी, तो एक का आपका आ जाएगा 10 किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन नंबर आपका बी। इस तरीके से करना है। बी की दूरी जो है आपकी 72 है, ए की दूरी 48, इनका बना लिया रेशियो। जो दूरी का रेशियो होता है वही आपका किसका होता है, चाल का होता है, जबकि जो चाल का रेशियो होता है वो आपके समय का जो होता है वो वन बाई समय होता है, अपोजिट होता है। जो समय का होता है वही चाल का जो होता है वो वन बाई चाल होता है। इस तरीके से इन चीज़ों को जो है ध्यान में रखना है, जबकि दूरी का और समय का जो होता है वो सेम होता है। दूरी का और समय का जो होता है वो क्या होता है, बिल्कुल सेम होता है। तो ये था वो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38। आपको लग रहा था थ्योरी बहुत भारी, परंतु है ये बहुत हल्का। ठीक है।
नोट कर लिया हो तो अच्छी बात है, क्योंकि फ़िलहाल में तो स्पीड ठीक चल रही है, क्योंकि मैं बहुत स्लो पढ़ा रहा हूँ। वैसा तुम इससे भी स्लो स्लो बहुत पढ़ाते हैं, मगर फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि थोड़ा सा तो आप तेज़ी आदत डालो, क्योंकि आजकल बच्चों का एग्ज़ाम में टाइम कम क्यों पड़ जाता है, क्योंकि जितने भी टीचर पढ़ा रहे हैं मैथ, वो जी के पढ़ा रहे हो मैथ हिंदी, उनके हाथ ऐसे चलते हैं जैसे उन्होंने हाथों पर मेहंदी और होठों पर लिपस्टिक ये लगा रखी हो। हाथ इतने धीरे धीरे चलाएंगे कि कहीं मेहंदी बेकार ना हो जाए, और बोलेंगे इतना धीरे धीरे कि जिनसे कि उनकी लिपस्टिक ना बेकार हो जाए, फिर कभी दोबारा मेकअप करने के लिए जाना पड़े। तो भाई इस चीज़ को समझो थोड़ा सा, जब तुम उसी चीज़ से पीड़ित हो जाते हो, अभी तुम एग्ज़ाम नहीं कर पाते, एग्ज़ाम में टाइम कम पड़ता है, तुम्हें आदत ही स्लो की हो जाती है, तो, तो इसलिए थोड़ा सा तेज़, थोड़ा सा तेज़ी बरतो अपनी लाइफ में। क्वेश्चन बहुत प्यारा क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन क्या है ये देख लीजिए। क्वेश्चन है आपका उनतालीसवां, मुंबई एक्सप्रेस दिल्ली से साढ़े चार बजे साठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से मुंबई के लिए रवाना हुई। मुंबई के लिए कहाँ से चली? दिल्ली से। ये चीज़ें बहुत ध्यान रखने की होती। उसी दिन राजधानी एक्सप्रेस साढ़े चार बजे, सोलह बजे का मतलब साढ़े चार बजे दिल्ली से, देखो ये भी दिल्ली से, ये भी दिल्ली से, मुंबई के लिए रवाना हुई। कितनी चाल से? अस्सी किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से। तो दिल्ली से कितनी दूरी पर दोनों रेलगाड़ियाँ आपस में मिलेंगी? बस एक ही तरफ चल रही हैं, एक ही तरफ जो है चल रही हैं। मगर कुछ बच्चे जो है इसके नाम से जो है ना घबरा जाएंगे। देखिए मुंबई एक्सप्रेस ये ट्रेन का नाम है, दिल्ली से चली है, तो ये तो है वो बिंदु दिल्ली, दिल्ली से चली है मुंबई एक्सप्रेस। कितने की स्पीड से, कितने बजे पहले तो दो तीस, और कितनी स्पीड लेकर वो चली है अपनी स्पीड लेकर भैया कितनी, साठ किलोमीटर प्रति घंटा, ऊपर लिख देते हैं साठ किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक, कहाँ से? मुंबई की तरफ, तो मुंबई यहाँ है। ये दूसरी ट्रेन साढ़े चार, कितने बजे, यानी कि चार बजकर तीस मिनट पर दूसरी ट्रेन ये चली, इसके पीछे से कितने की स्पीड से, मुंबई के लिए ही अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा। अब आप ये बताइए कि ये यहाँ होगी साढ़े चार बजे, ये तो साढ़े चार बजे यहाँ होगी, तो साठ के यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी आ गई फिर, ये अभी यहाँ है और ये यहाँ है, तो कितनी आ गई एक सौ बीस किलोमीटर। तो इनके बीच का गैप कितना हो गया एक सौ बीस किलोमीटर का, एक ही निश्चित समय पर एक सौ बीस किलोमीटर का समय गैप हो गया, और दोनों चालों में कितने का अंतर है बीस का, तो ये आ जाए बीस का। तो यहाँ से कितना आया आपका छः। तो छः घंटे का समय आया है, परंतु उनने ये कहा है कि दिल्ली से कितनी दूरी पर वह दोनों ट्रेनें आपस में मिली। तो या तो छः घंटे चला लो इसे, तो छः घंटे यही तो मिल रही है जाकर, तो जब अस्सी की स्पीड से छः घंटे तक चलेगी ये तो आठ से कितना आ जाएगा, अड़तालीस। तो इसका मतलब यहाँ तक की दूरी कितनी हो गई इसकी, चार सौ अस्सी हो गई। कितनी हो गई, चार सौ अस्सी। समझ गए नहीं, आठ छः अड़तालीस, और ये आपका आंसर आ चुका है आपका ये। क्यों? क्योंकि छः घंटे मतलब आगे चल रही होगी, तो ये भी तो साढ़े चार बजे से आगे चलेगी छः घंटे लगभग यहाँ, तो ये भी आगे चलेगी, तो कहीं जाकर तो मिलेंगे। तो यहाँ छः घंटे तक वो मिली, छः घंटे तक चलती रही, और छः घंटे में इसने इसका पीछा पकड़ा है, तो अस्सी की स्पीड से छः की छः घंटे में कितनी चल जाएगी, चार सौ अस्सी चल जाएगी। इसका मतलब चार सौ अस्सी किलोमीटर में पकड़ लेगी, जिसमें कि ये आगे और चलेगी कितनी, एक सौ बीस तो ये थी, अब इसे छः घंटे लगे तो छः छंग छत्तीस, तीन सौ साठ ही आगे उछल जाएगी, इतने तीन सौ साठ चलेगी, इतने चार सौ अस्सी करके कवर कर लेगी इन दोनों को, इस दूरी को और इस दूरी को, और जो है गैप जो था वो भर जाएगा, दोनों जो है पकड़ी जाएंगे। ठीक है, तो ये था क्वेश्चन उनतालीसवां। आज के सेशन का अंतिम क्वेश्चन लेकर हम आ रहे हैं, और क्वेश्चन बहुत हल्का क्वेश्चन है, ऐसा मान के चलिए ये केवल आपका नंबर पूरा करेगा। क्वेश्चन नंबर दस था आज का, क्वेश्चन में कुछ नहीं है। एक विशेष दूरी, एक विशेष दूरी एक विशेष चाल से तय की गई, यदि उसकी आधी दूरी इससे दुगने समय में तय की गई तो दोनों चालों का अनुपात क्या है, दोनों चालों का अनुपात। तो देखिए ये चाल अनुपात चाल, ठीक है, समय क्या है, एक विशेष दूरी यानी कि डी, एक विशेष चाल से यानी कि किससे, एस से, इससे आधी दूरी यानी कि D by two, D by two, इससे दुगने समय में यानी कि टू दुगने समय में, अच्छा तो यहाँ पर क्या था, एस से, एक निश्चित समय में एस में, तो ये आ गया दो। अब यहाँ पे यही तो पूछा है कि इसका क्या है, तो दोनों चालों का अनुपात क्या होगा, तो भाई डी से तो डी कैंसिल, यहाँ एक आ जाएगा, यहाँ चार, तो आपका कितना आ जाएगा, चार अनुपात एक आ जाएगा। चालों का ये, ये चाल आ गई, ये चाल आ गई, तो चार अनुपात एक इनकी चालों का अनुपात आ चुका है, और यही जो है हमारा ऑप्शन नंबर ए है। आपको परेशान करने के लिए एक अनुपात चार भी दे रखा उसने, और आपको सही जो है वो चार अनुपात एक होगा, क्योंकि चाल उसकी ज़्यादा आ गई जिसे कम समय लगेगा, तो इसे एक घंटे लग रहा था तो इसकी चाल ज़्यादा होगी, इसे ज़्यादा समय लग रहा था इसकी चाल कम होगी। हमेशा यही होता है, जिसे ज़्यादा समय लगता है, जिसे ज़्यादा समय लगता है उसकी चाल जो होती है कम होती है, और जिसे कम समय लगता है उसकी चाल ज़्यादा होती है। तो यहाँ देखो इसकी चार आई है चाल और इसकी कितनी आई है एक। तो इसी तरीके से क्वेश्चन जो है हम आपको करा रहे हैं, और चालीस क्वेश्चन हो चुके हैं इस चैप्टर के, यानी चार क्लास हो चुके हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि आपका मैथ जो है बहुत अच्छे तरीके से जो है तैयार हो जाए और बेस आपका बहुत अच्छी क्लियर हो जाए, और आप भी चाहते हैं कि एक बार मैथ पढ़ के जो है बार बार पढ़ने की जरूरत ना पड़े, तो चैनल को जल्द से जल्द जो है सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन ऑन कर देंगे और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको बिना किसी पेड कोर्स के आपको फ्री मैथ जो है आपको सिखाया जा रहा है। ठीक है, तो मिलते हैं कल अपनी क्लास पर इसी जगह, ठीक है, और इसी समय पर। तो जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।